दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि नई TBS की जो 125cc की राइडर है उसका जो हेड लाइट है और जो इसका इंस्टूमिक फ्रॉशर है वो देखने में कैसा है तो असल में अभी आप जो देख रहे हैं वो TBS की राइडर ही है और यहाँ पर अगर आप इसक हैं इसके इंस्टूमिक फ्रॉशर की और कि आखिर हमें यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें मिल जाती है तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखें तो आपको काफी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाती है मैं एक बाइच की को आफ कर लेता हूं ताकि आपको क्लियर तरी तो आप देखें तो यहाँ पर यहीं से अगर इपकर गहीर कर दो सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर आपको आरपी term लिखा हुआ है जो कि मैने नियूटी कर दिया ध एक red वाला बाहर है जो कि blink हो रहा है और उसी के साथ orange color का जो fuel का outlet होता है वो भी आपको यहाँ पर blink होता हो दिखाई दे जाएगा बाकि इसके अंदर आपको 4 बार मिल जाएंगे जो कि fuel को indicate करेंगे कि आखिर इसमें कितना fuel है इसके बाद यहाँ पर आप देखें तो आपको average दिखाई दे रहा है जो कि 40 km पर लेटर है मुझे लगता है कि rider ने जब इसे यहाँ पर लाया हुआ है तो काफी हीच करके आया हुआ जिसके वजय से जो इसका fuel लेकर नाम है वो काफी गिर गई है अगर मैं इसके यहाँ से switch को press करता हूँ तो यहाँ पर जो है कुछ option change होंगे जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर अभी दिखाई दे रहा है कि 12.1 km यह bike चल चुकी है इतने जहां से यह आई होगी गुदाम से उसके बाद अगर मैं दुबारा से प्रेस करता हूँ इस switch को तो यहाँ पर आपको trip B दिखे रही है तो trip A और trip B दोनों ही 12.1 km हुए है बाकी यहाँ पर अगर आप देखे तो range इसमें करीब करीब 70 km की दिखा रही है यानि इसमें जितना fuel है उतने fuel में इसमें करीब 69 km यह अभी जा सकती है अगर economically चलाया जाया तो बाकी अगर मैं दुबारा फिर से इस button को प्रेस करता आपस से average पर आगया जो कि 40 km पर लीटर का है यहाँ पर अगर आप देखें तो check engine light दिख जा रही है औरो दिख जा रहा है जो कि 12 km का है यहाँ पर आपको speed दिखाई देगी जो कि मैं अभी आपको दिखा दूँगा बाकी मैं अभी फिलाल engine को start करता हूँ ताकि आपको headlight जो है वो रात के टाइम पर मैं दिखा सका हूँ फिलाल गारी नूटल में है तो मैंने start कर दिया है एक बार देख लेते हैं सामने से headlight कैसी इसकी दिख रही है तो यह है इसका I think upper मैं एक बार इसके mode को change करता हूँ और यह इसका तीनो light headlight की जो है वो on हो चुकी है अब यह सरी के इसमें देख सकते हैं फिलाल मैं इसके mode को change करता हूँ और यहाँ पर आप देखते हैं वापस से नीचे जो light है वो वाली बंद हो चुकी है बाकि यही दोनों on है आईए मैं एक बार इसमें gear change करता हूँ और फिर उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पर gear का indication है वो कैसा दिखाई देता है अगर आप देखिए तो मैंने gear को change किया है और यहाँ पर speed 7 km पर आर की है मैं वापस से gear को second gear में डालता हूँ 3rd gear में मैं डाल दिया है तो speed जो है वो करीपरी 16 km पर आर की हो चुकी है फिलाल मैं इसको off करता हूँ ताकि engine को ज्यादा रेव न किया जाए अभी नया ही engine है दुसरी बात अभी ये गाड़ी showroom पर गड़ी है तो इस तरीके का जो है आपको ये instrument lecture मिल जाता है बाकि ride और bike क बात करूं तो bike का जो look है वो कहीं जादा बहतर है यही main variant यही same आपको black color में भी मिल जाती है जो कि यहाँ पर खड़ी है मेरे सामने अगर मैं इसे भी on करूं तो ये भी आपको tvs की rider ही दिखाई देगी तो इस तरीके की कुछ bike है और इसका जो light और जो instrument lecture था वो मैंने दिखा दिया अगर information अच्छी लगी हो तो यार please like जरू कर देना तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और एक amazing वीडियो में दब तक यार खेल लगना अपना और अपनी bikes का बाबाई